हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? माफ़ कीजिएगा, मेरी वीडियो आज टाइम पर नहीं आ पाई है। इसका कारण ये है कि मैं सुबह से हॉस्पिटल में ही बैठी हूँ। एडिटिंग भी इस वीडियो की मैंने हॉस्पिटल में की थी। अब आवाज़ मैं घर आके देने लग रही हूँ। तो यहाँ पे आप देखोगे मैं बर्तन धो रही हूँ और पानी मैंने इधर इस तरीके से लिया है, पता नहीं क्या, क्योंकि कुछ ना कुछ देखो प्रॉब्लम आए जा रही है घर में और अकेले मतलब होता है ना कि समझ ही नहीं आता कि क्या करूँ क्या ना करूँ। हुआ क्या कि मेरे घर की जो मोटर है ना, वो उसमें कुछ ख़राबी आ गई है, वो पानी उठा नहीं रही, टंकी में पानी भरा नहीं जा रहा तो नलके में आ नहीं रहा है। लेकिन हाँ, मोटर चलाती हूँ तो सप्लाई का पानी ज़रूर आता है बाथरूम वाली टूंटी में, तो वहीं से ही मैं बाल्टी पानी की भर भर के फिर यहाँ रसोई में बर्तन धो रही थी, क्योंकि बर्तन इतने सारे इकट्ठे थे ना। अभी तो क्या बोलूँ, कुछ भी समझ नहीं आ रहा है मुझे कि मैं क्या करूँ क्या नहीं करूँ, क्योंकि कंडीशन मैं आपको बताती हूँ हुआ क्या है। आप लोगों के भी कमेंट्स आ रहे हैं कि आप वरीड हो मेरी मम्मी की हेल्थ को लेके कि मम्मी को क्या हुआ है। तो एक्चुअली हुआ क्या है कि देखो, अभी तक तो ना सिर्फ डाउट इन चीज़ों का ही था कि हो सकता है मम्मी को इन्फेक्शन हो रखा हो, शुगर की वजह से हो रखा हो, बट ऐसा नहीं, डॉक्टर ने जो बताया है बोला है डेंगू और मलेरिया इन सब के टेस्ट करवाने को बोला है, क्योंकि उनको डाउट तो डेंगू का है, क्योंकि मम्मी को जैसे कप कपी चढ़ के जैसे बुखार आ रहा है तो उस चीज़ में थोड़ा सा ना बोलते कि टेस्ट करवाओ, तो ये चीज़ है। तो दिक्कत अब ये भी है कि कल तारीख है, कल पंद्रह नवंबर है, पंद्रह नवंबर को कल कुछ गुरु नानक जैसे कुछ है ना, कल पब्लिक हॉलीडे है, शायद गुरु नानक जयंती है कल, बाकी आप मुझे बता दीजिएगा मैं सही बता रही हूँ या नहीं, वही ऐसे ही कुछ सुनने में आया था। तो उस वजह से देखो सारे जैसे हॉस्पिटल वगैरह भी बंद है, तो समझ नहीं आ रहा, जैसे प्राइवेट तो चलो खुला होता है बट गवर्नमेंट वाले बंद है, तो उस हिसाब से। और फिर आज भी दिक्कत ये आई है, देखो मम्मी के मुझे टेस्ट करवाने थे, तो मम्मी के टेस्ट के लिए देखो मम्मी को लेके जाना बड़ा मुश्किल है इस टाइम, क्योंकि एक तो मम्मी के पाँव में हड्डी टूटी हुई है, मेरे मम्मी के पाँव में फ्रैक्चर है, तो उनको लेके कैसे जाऊँ बाइक पे बैठा के, नहीं समझ में आता है। तो इसीलिए फिर मेरे को जो एक तरीका जो समझ में आया कि चलो मैं एक किसी तरीके से नज़दीक में ही जो हॉस्पिटल है वहाँ पे मैंने पूछ के आई। मतलब मैं आपको बता रही हूँ, आज सुबह से मेरे मेरे कम से कम पाँच से छः चक्कर लग चुके हैं बाइक के। सिर्फ मैं क्या कर रही हूँ, सुबह से इतनी ठंड थी सुबह के टाइम, तो आपको ही पता है इतनी धुंध थी, धुंध में भी मैं गई हूँ, क्योंकि देखो मेरे को ये नहीं समझ में आ रहा कि पहले तो मैं लैब में गई हूँ, पहले मैं क्लिनिक में गई, मतलब मैं आपको क्या बताऊँ, पहले मैंने मेरी मम्मी की कंडीशन बताई जाके, क्लिनिक है संजीवनी क्लिनिक, वहाँ गई मैं आज। फिर वहाँ पे जाने के बाद ना यहाँ मैं आप लोगों को दिखा रही थी कि यहाँ पे देखो, यहाँ ऑफिस की तरफ से ये कर्मचारी आके यहाँ की सारी घास साफ़ करने लग रहे हैं।
तो उसके बाद मैं पहले संजीवनी क्लिनिक, नहीं सबसे पहले तो देखो मैं घर का कुछ खाने पीने का सामान ख़त्म हो रखा था वो लेने के लिए गई। उसके बाद मैं वापस आई, फिर मैं फिर गई क्लिनिक गई। संजीवनी क्लिनिक में जो डॉक्टर बैठते हैं उनसे मैंने मैंने मेरी मम्मी की कंडीशन बताई कि ऐसे ऐसे देखो शुगर भी है उनको, शुगर की दवाई तो आपको पता ही है, मैं कल जाके, कल या परसों ले आई थी सारी दवाइयाँ, इन्फेक्शन की भी ले आई थी। तो मैंने कहा कि मुझे ऐसा डाउट हो रहा है कि शायद मम्मी को इन्फेक्शन ना हो गया हो, किडनी इन्फेक्शन दोबारा ना हो गया हो, तो उसका भी आप टेस्ट लिख दीजिए। तो उन्होंने मेरे को टेस्ट लिख के दिया। उसके बाद फिर मैं गई यहाँ से आगे कालरा लैब है एक, वहाँ पे गई तो वहाँ पे वो टेस्ट करवाया मैंने एक इन्फेक्शन का, मेरी मम्मा का। तो वो इन्फेक्शन की फिर रिपोर्ट लाने के लिए भी उन्होंने, फिर मैं वापस घर आई। घर आने के बाद फिर मैंने कुछ मतलब खाने पीने का कुछ बनाया। मैंने सोचा विहान भी खा लेगा, बट विहान भी नहीं खा रहा था क्योंकि विहान को भी थोड़ी सी ठंड लग गई। तो इस वजह से वैसे ही हो जाता है ना बच्चा, जुकाम की वजह से वो भी ज़्यादा अच्छे से कुछ खा नहीं रहा आज तो। तो फिर मैं घर आई तो मैंने मम्मी से पूछा, मम्मी कुछ खाओ पियोगे? तो मम्मी तो कुछ भी नहीं खा रही है इस टाइम। ऐसा है देखो ना चाय मुंह में जा रही है ना कुछ भी नहीं। मम्मी कह रही हैं कि मेरे को घुटनों में बहुत तेज़ दर्द हो रहा है और मुझे कप कपी चढ़ के ठंड भी लग रही है और मेरे को वोमिटिंग्स भी बार बार आ रही हैं और मेरा जी भी ठीक नहीं है। तो मेरे को खुद समझ नहीं आ रहा कि मैं फिर क्या करूँ। तो मैंने कहा चलो फिर मैं आपको आज ही डॉक्टर के भी दिखा लाती हूँ क्योंकि कल फिर छुट्टी हो जाएगी। तो Doctors ने फिर क्या किए, टेस्ट लिखे मम्मी के। तो वो टेस्ट मैं जहाँ मैं जिस हॉस्पिटल में लेके गई थी ना मम्मी को, वहाँ पे ना वो टेस्ट होते ही नहीं है। मतलब सरकारी हॉस्पिटल हमारे नियर बाय है, जैसे आप लोगों के भी होगा, जैसे हर एक जगह होता है। तो वहाँ पे ना क्या है, बेसिक टेस्ट होते हैं। जैसे मान लो आपके जैसे यूरिन का शुगर टेस्ट हो जाता है, बीपी टेस्ट हो जाता है, ब्लड प्रेशर का। वहाँ पे मलेरिया का तो टेस्ट हो गया, वो बोलते हैं मलेरिया का तो हो जाएगा, लेकिन आपको ना डेंगू का टेस्ट और जैसे सीबीसी वगैरह जो बाकी टेस्ट हैं वो आपको बाहर ही प्राइवेट में करवाने पड़ेंगे या फिर हमारा हिसार का जो सिविल हॉस्पिटल है वहाँ जाके करवाने पड़ेंगे। अब मुसीबत ये देखो, अगर मम्मी थोड़ी चलने लायक होती तो मैं सरकारी में ले जाती, वहाँ तो फ्री में हो जाते वो सारे टेस्ट। पर मम्मी की वो कंडीशन ही नहीं है, बाइक पे ही इतनी मुश्किल से नज़दीक के हॉस्पिटल में भी बड़ी मुश्किल से लेकर गई हूँ मम्मी को, क्योंकि पाँव में फ्रैक्चर है। कल को उनका फ्रैक्चर ख़राब हो जाए, पाँव ख़राब हो जाए तो और मुसीबत हो जाएगी। इसीलिए देखो फिर मैंने डिसाइड किया, उन्होंने ही मुझे सजेशन दिया वहाँ जो बैठे हुए थे कि आप एक काम कीजिए, हम यहीं पर ही बुला देते हैं, सैंपल लेके चले जाएंगे यहीं से ही। मैंने कहा हाँ चलो ये कर लेते हैं। तो उसमें पता है क्या होता है, जैसे मान लो कोई टेस्ट आपके वैसे लगने हो जैसे पाँच सौ रुपये, तो वो ज़्यादा ही लगते हैं पैसे। तो उन दो टेस्टों के ही मेरे लग गए आज आठ सौ रुपये। मतलब अगर वही सैंपल ना वहाँ लैब में जाके हम दे के आते हैं ना तो बहुत कम में हो जाते, क्योंकि एक डेंगू का टेस्ट हुआ था और एक सीबीसी टेस्ट, इन दो टेस्ट के ही मतलब आके सैंपल लेके जैसे प्राइवेट में लेके जाते हैं ना तो उसके आठ सौ रुपये ले लिए और सत्तर रुपये उसके ले लिए, क्या बोलते हैं वो इन्फेक्शन वाला जो टेस्ट था वो तो मैं खुद सैंपल दे के आई थी बल्कि। तो इस तरीके से।
और फिर बाद में जैसे अभी डॉक्टर दिखाएँगे, अभी देखो रिज़ल्ट रिपोर्ट का तो मैं आपको बता देती हूँ, रिपोर्ट अभी दो घंटे में बोला है कि डेंगू की और उसकी रिपोर्ट अभी देंगे। <laughs> मैं, मैं भी इंतज़ार ही कर रही हूँ, क्योंकि फिर मैंने इसीलिए कहा, मैंने कहा नहीं आज ही करवा लेती हूँ टेस्ट, क्यों एक दिन भी ख़राब करना, क्योंकि फिर परसों पे बात आ जाएगी। इधर देखो मैं केले ख़रीदने आई थी, मैं लगभग हर रोज़ ही तीस के केले ख़रीदती हूँ, तीस रुपए के केले मैं रोज़ ही ख़रीदती हूँ, हर दूसरे दिन या हर रोज़, क्योंकि अभी तो देखो आज तो विहान ने नहीं खाए हैं, वैसे भी देखो केला वेला खाना भी नहीं चाहिए इतना जुकाम में, फिर भी मैंने सोचा चल मैं ख़रीद लूँ, क्या पता ये पसंद करके खाए, बट इसने खाया नहीं। आज इसका मन ऐसे ख़राब सा हो रहा है, ठंड लग गई एकदम से, देखो ना ठंड हो गई, मौसम सा बदला है, तो स्कूल लेके जाती हूँ ना तो वहीं से ही जैसे सभी बच्चों का यही हाल है, थोड़ी थोड़ी सर्दी लग जाती है, तो कल हो जाएगा ये ठीक, थोड़ा सा इसको गर्म चीज़ें खिलाऊँगी। तो वही है ना, आज तो सुबह से मैं बता रही हूँ आप लोगों को, अभी मैं चार बजे करीबन घर आई हूँ, मतलब ये लगा लो, और अभी भी मेरा पूरा पूरा काम नहीं हुआ। अभी देखो रिपोर्ट आएगी शाम तक, फिर रिपोर्ट के आधार पे फिर मुझे आगे फ़ैसला लेना पड़ेगा कि क्या प्रॉब्लम है इनको। मैं तो भगवान जी से प्रार्थना कर रही हूँ कि भगवान जी मम्मी की रिपोर्ट सही आए, क्योंकि अगर रिपोर्ट में गड़बड़ आ गई ना तो फिर तो मम्मी को देखो फिर मेरे लिए एक और वो हो जाएगी कि यार अब मैं कहाँ लेके जाऊँ, कहाँ मैं मम्मी को एडमिट करवाऊँ, मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा। बस भगवान जी से इतनी प्रार्थना कर रही हूँ कि भगवान जी इतना आए रिपोर्ट में कि दवाइयों से ही ठीक हो जाएँ, कि मैं दवाइयाँ ले आऊँ, क्योंकि फिर बच्चे के साथ ना बड़ा मुश्किल हो जाता है हॉस्पिटल में बैठना, हॉस्पिटलों में घूमना, वो भी ठंड के टाइम। अब थोड़ी थोड़ी सर्दी भी हो गई है बच्चे के हिसाब से तो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, फिर मैं यहाँ पे आई थी इधर हॉस्पिटल में पता करने की डॉक्टर बैठे हैं नहीं बैठे हैं, कितने बजे बैठेंगे, और सारी मैंने कंडीशन बताई कि कौन सा टेस्ट हो सकता है नहीं हो सकता। फिर मैं सोचा पहले मैं पूछ आती हूँ जाके डॉक्टर का और पर्ची वर्ची कटवा लेती हूँ, उसके बाद फिर जाके फिर मम्मी को ले आऊँगी मैं बाद में। तो ये देखो जी यहाँ मैं आई थी पूछने के लिए, अभी आप लोगों से फेस टू फेस भी मैं बात करूँगी और जो भी होगा आपको सारा कुछ क्लियरली मैं आपके साथ अच्छे से बताती हूँ मैं आप। तो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी। तो मैंने मम्मी के टेस्ट करवाए हैं अभी, एक तो मैंने इन्फेक्शन का टेस्ट करवाया है उनका, एक डेंगू का करवाया है, एक सीबीसी का करवाया है, और बस ये तीन टेस्ट करवाए हैं। एक हाँ एक मलेरिया का भी करवाया था, और मलेरिया का रिपोर्ट तो वही आधे घंटे में ही वहाँ पे मिल गई थी हॉस्पिटल में, तो वो वाली जो रिपोर्ट है वो तो आई है नेगेटिव, उनकी रिपोर्ट, मलेरिया तो नहीं है मेरी मदर को। बाकी देखो मेन जो डाउट है डॉक्टर को वो डेंगू का ही है, उनको लग रहा है डेंगू हो सकता है क्योंकि इस टाइम ज़्यादा फैल रहा है डेंगू उसका है, क्योंकि सिम्टम्स भी मेरी मदर जो बता रहे थे डॉक्टर को कि हाँ उनको ऐसे ठंड लग रही है, घुटनों में दर्द, जो भी वो बता रहे थे, और वो मीटिंग्स आ रही हैं एक तो बार बार, तो वो भी उनको भी डाउट था डेंगू का, तो इसीलिए उन्होंने टेस्ट करवाया। और मैंने भी फिर तुरंत ही वहाँ पे फ़ोन करवाया, मतलब जो लैब वाले हैं तो वो खुद ही आके सैंपल ले गए थे, क्योंकि फिर कैसे लेके जाती, क्योंकि एक तो मेरा घर बहुत ज़्यादा दूर है कि अगर मैं खुद भी जाती ना लैब में, मेरी मदर को नहीं, क्योंकि यूरिन सैंपल तो चलो मैं दे के आ गई, ठीक है ना, मैं पहले ही दे आई थी सुबह ही, मैंने कहा एक टेस्ट तो टाइम से हो जाए कम से कम। बट अब वो है ना कि सैंपल लेने के लिए मेरी मदर को मैं कैसे बाइक पे इतनी दूर तक लेकर जाऊँ, क्योंकि लैब तक जाना वो परेशान वैसी हो रखी थी। फिर एक तो देखो, एक था कि चलो कल सरकारी में करवाते तो ये भी पैसे नहीं लगते, जैसे करीबन नौ सौ रुपये लग गए। तो सरकारी में तो ये डेंगू का टेस्ट, सारे टेस्ट फ्री में हो जाते, लेकिन कल एक तो वो कल की छुट्टी आ गई बीच में। फिर देखो आप सोचो ना, बीमार इंसान के लिए तो एक एक दिन कीमती होता है, ऐसे मैं पूरा कल का दिन कैसे खराब कर दूं कि परसों लेके चलेंगे सरकारी में, तो नहीं हो सकता था। फिर दूसरी बात ये चीज़ भी थी कि देखो सरकारी में अगर मैं सोच भी लेती कि चलो सरकारी में टेस्ट करवा दूंगी, तो वो इतनी दूर है, इनके पाँव में फ्रैक्चर है, मेन प्रॉब्लम ये भी है। अभी इनका जो भी ट्रीटमेंट इलाज मुझे करवाना पड़ेगा ना, वो मुझे कुछ ऐसे ही मेरे को करवाना पड़ेगा कि इनको ज़्यादा कैसे लेके जाऊँगा। आप सोचो ना, ना तो मेरे पास कोई ऐसा है कि फोर व्हीलर है, अब लेके जाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और यहाँ हमारा एरिया ऐसा है, यहाँ से ना अगर मैं घर से मैं ऑटो करवा के मैं बोलूँ ना कि सरकारी में भी चलो, तो यहाँ से करीबन ये लगा लो दो सौ रुपये तो कोई हर ऑटो वाला मांग लेता है, डेढ़ सौ दो सौ रुपये के बीच में आते हुए तो ढाई सौ ढाई सौ रुपये मांग लेते हैं, इतना ज़्यादा मतलब, क्योंकि काफ़ी आउटर में है हमारा जो सोसाइटी है ना, मतलब मेन मार्केट है जो हिसार से उससे। तो इसीलिए तो मैंने बाइक खरीदी थी, क्योंकि यार बहुत महंगा पड़ जाता था, बार बार ऑटो में कौन इतने पैसे दे। अब ये है ना कि अगर आप घर से आप पिक कर रहे हो ना किसी को, तो आप पूरे वो देने पड़ते हैं, तो उसी हिसाब से फिर मेरे को लगा कि नहीं रहने दे निधि। अब मैंने ये भी बोला, फिर मैंने कहा देखती हूँ अब रिपोर्ट आएगी उसके आधार पे क्या क्या करना है, कौन से हॉस्पिटल में इनको एडमिट करवाना है, वो सब भी मुझे सोचना पड़ेगा अगर ज़रूरत पड़ती है एडमिट की, क्योंकि इनसे कुछ खाया पिया तो जा नहीं रहा है। देखो बाकी दवाइयाँ भी अब मेरे को प्राइवेट ही खरीदनी पड़ेंगी, क्योंकि सरकारी का ये हो गया कि कल की छुट्टी ना आती तो कोई दिक्कत नहीं थी, कम से कम मेरे दवाइयों के पैसे बच जाते, वो तो कम से कम फ्री में मिल जाती मेरे को। मैं रिपोर्ट्स ले जाके सिविल हॉस्पिटल से या सरकारी से या कहीं से भी ले आती मैं, आ, मतलब ये फ्री वाली जो दूसरी दवाइयाँ होती हैं। बट अब ये है कि देखो रिपोर्ट्स के आधार पे अगर कोई भी ट्रीटमेंट होगा इनका, तो वो दवाइयाँ भी मेरे को प्राइवेट ही लानी पड़ेंगी, क्योंकि कल की छुट्टी आ गई है। और ये हमारा जो यहाँ का एक चार का मेडिकल स्टोर है वो तीन बजे तक खुला होता है, आज तो बंद हो गया है, कल बंद है, तो परसों मिल सकती हैं वहाँ पे दवाइयाँ, और डेढ़ दिन ख़राब नहीं कर सकती हूँ। तो बस भगवान जी से प्रे है कि रिपोर्ट अच्छी आए, <laughs> रिपोर्ट डेंगू की रिपोर्ट भगवान जी प्लीज़ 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 नेगेटिव आए मम्मी की, क्योंकि अगर वो आ गई ना, मतलब बस मेरी लाइफ में मतलब नहीं बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ जाएगी, क्योंकि फिर वही है ना, मैं भी परेशान हो जाती हूँ। देखो हॉस्पिटल में बस मैं ये चाहती हूँ भगवान जी प्लीज़ मेरी मम्मी को एडमिट मत करना, <laughs> एडमिट वाली नौबत ना आए, बस मैं इतना चाहती हूँ, घर पे ही दवाइयों से ठीक हो जाए, बस इतना चाहती हूँ। बाकी इनकी कंडीशन अभी बहुत पुअर है मेरी मम्मा की।
ना वो चल पा रहे हैं, ना कुछ खा पा रहे हैं, ना उठ पा रहे हैं, कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। पहले जैसी कंडीशन हो रखी है इनकी, क्योंकि इनकी चोटें लग गई ना ज़्यादा पाँव में, जैसे हड्डी हुड्डी टूटी है। तो फ्रैक्चर की वजह से पूरी बॉडी में प्रॉब्लम हो रही है इस टाइम इनके। शुगर वैसे ही आप समझ ही सकते हो। तो और सर्दी का टाइम ठंड का, वैसे ही दर्द करती है इतनी चोटें और इतनी ज़्यादा लग गई है इनके तो। तो बड़ी प्रॉब्लम में है इस टाइम मेरी मम्मी। बस आप लोग सब उनके लिए प्रे कीजिएगा। चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ आप लोगों को, सारी अपडेट दूँगी, रिपोर्ट्स भी आ जाएँगी तब तक तो रात को रिपोर्ट्स बता दूँगी इनकी क्या आता है क्या नहीं। ठीक है जी, अपना खूब सारा ध्यान रखिए। Bye bye, take care.